Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो आज के वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे AIIMS में junior Administrative assistant का सिलेबस किस तरीके से रहता है, क्या एग्जामिनेशन प्रोसेस रहती है, क्या टाइमिंग रहती है और पूरा डिटेल पर हम डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को आप ज़रूर से Subscribe कर लीजिए, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे junior Administrative assistant के। तो ये आप जो नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो AIIMS में Recruitment निकाला गया था 2022 में। तो ये आप नोटिफिकेशन उसका देख रहे हैं। और 23 में जो आपकी वैकेंसी रहने वाली है, इसका एग्ज़ाम जो आपका रहेगा वो आपका फेब में रहने वाला है और ट्वेंटी फिफ्थ फेब को जो है एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये वैकेंसी आप देख सकते हैं junior Administrative assistant की। तो इसमें जो आपकी एग्ज़ाम टाइमिंग रहेगी, जो ड्यूरेशन रहेगा वो थ्री आवर्स, ठीक है, तो तीन घंटे का इसमें समय आपको रहेगा। और अब बात कर लेते हैं पूरा डिस्क्राइब करके कि किस तरीके से रहने वाला जो आपका एग्जामिनेशन स्कीम रहेगी वो आपका टू स्टेजेस में रहेंगी, ठीक है। तो दो इस चरण इसमें रहेंगे, जिसमें कि सबसे पहले आपका थ्योरी एग्जामिनेशन रहेगा, जिसमें कि आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स को जो है अचीव करना होगा। इसके बाद जो आपका स्टेज सेकंड रहेगी वो भी आपकी एग्जामिनेशन रहेगी। स्टेज सेकंड में आपका स्किल टेस्ट रहेगा एग्जामिनेशन, जिसमें कि आपको लिखना होगा, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट जिसे हम कहेंगे। इसके बाद जो आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा। टाइपिंग टेस्ट किस तरीके से रहने वाला है, देखिए या तो आप इंग्लिश में लिखिए या फिर हिंदी में लिखिए, ठीक है। तो टाइपिंग आपको करनी होगी, आपको चॉइस मिलेगी, अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं या इंग्लिश में कंफर्टेबल है तो अपने अकॉर्डिंग कर पाएंगे। नेक्स्ट जो प्रोसेस रहेगी, फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगी, जो कि बेस्ड रहेगी आपकी स्टेज वन से। जो आपका स्टेज वन टेस्ट रहेगा उसी के बेस पर आपकी जो है मेरिट निकाली जाएगी। और जो सेकंड स्टेज है, ठीक है, तो सेकंड स्टेज आपकी ये रहेगी, ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर की रहेगी, ठीक है। तो इसमें पूरी हम बात करेंगे। और इसके बाद जो है आपका लैंग्वेज ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब जो आप एग्ज़ाम देंगे तो या तो आप हिंदी में दे सकते हैं या फिर इंग्लिश में दे सकते हैं। और जो आपका थ्योरी है, जो आपका लिखित परीक्षा होगी और जो आपकी टाइपिंग टेस्ट है, तो इसमें आपको चॉइस मिलेगी, आप हिंदी इंग्लिश अपने अकॉर्डिंग दे पाएंगे। और जो candidates can answer the theory paper on one language, ठीक है, तो एक ही लैंग्वेज में आप अपना आंसर दे पाएंगे। और टेक जो आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा वो आप अनदर लैंग्वेज में, सपोज़ आपने थ्योरी इंग्लिश में दी और आप टाइपिंग हिंदी में देना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग किसी भी लैंग्वेज में दे पाएंगे। नेक्स्ट जो आपका रहेगा थ्योरी एग्जामिनेशन, जो आपका नेचर ऑफ एग्जामिनेशन रहने वाला है, this will be eligible examination for appearing second stage. जो आपका फर्स्ट स्टेज रहेगी वो एलिजिबल तभी होंगे जब आप फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई कर लेंगे। Second stage preparing merit list, ठीक है, तो ये आपका रहने वाला है नेचर ऑफ एग्जामिनेशन। ड्यूरेशन देखिए, जो आपका पहली स्टेज रहेगी वो आपकी 180 मिनट्स की रहेगी और जो सेकंड स्टेज रहेगी वो आपकी 60 मिनट्स की रहेगी, ठीक है। तो 60 मिनट्स में आपको लिखित परीक्षा जो आपकी रहेगी, डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्ज़ाम रहेगा वो आपकी सिक्सटी मिनट्स की रहेगी। इसके बाद है नंबर ऑफ़ पेपर्स। तो सबसे पहले आपका थ्योरी रहेगा, फिर सेकंड पेपर रहेगा, फिर थर्ड पेपर रहेगा, ठीक है। तो पहला पेपर जो आपका रहेगा वो आपका एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। अब देखिए बहुत से लोग पूछ रहे थे कि सिलेबस क्या रहेगा क्या रहेगा, तो आप लोग देख लीजिए एमसीक्यू बेस्ड आपका सिलेबस रहने वाला है, जिसमें कि क्या क्या पूछा जाएगा, general intelligence, reasoning, general awareness, quantitative aptitude और एबिलिटीज़, ठीक है। तो इसमें आपका जो है सभी चीज़ें आती हैं, करंट अफेयर्स आपके पूछे जाते हैं, जनरल जीके रहती है, तो ये चीज़ें आपकी आएंगी और साथ में आपकी इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंसिव जो है इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से आप लोग करिएगा। इसके बाद देखिए जब आपका फर्स्ट पेपर कंप्लीट हो जाएगा, ड्यूरेशन आपने देख ली 180 मिनट्स की रहेगी। इसके बाद सेकंड पेपर रहेगा लैंग्वेज जो आपकी इंग्लिश व हिंदी में रहेगी। जो मोड रहेगा वो सी बी टी मोड रहेगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड मोड रहेगा। आपको स्क्रीन में आपको जो है क्लिक करना होगा अपने माउस से। तो ये रहने वाला है आपका फर्स्ट पेपर। अब बात करते हैं डिवीजन ऑफ क्वेश्चंस, कितने क्वेश्चंस इसमें जो है पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चंस जो आपके हैं 200 क्वेश्चंस इसमें आएंगे आपके एमसीक्यू में, जिसमें कि आपको जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के 65, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 65, जनरल अवेयरनेस के 30 क्वेश्चंस, इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंसिव के 40 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका जो है Exam Pattern जिसको आप लोग कहते हैं वो आपका Exam Pattern ये रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं जो आपका सिलेबस है पेपर फर्स्ट का, ये किसके अकॉर्डिंग आएगा। तो ये आपका जो है ट्वेल्थ क्लास, ठीक है, तो ये आपका ट्वेल्थ क्लास के अकॉर्डिंग ही जो है पूछा जाएगा, ज़्यादा हायर लेवल का नहीं आता। मार्क्स ऑफ पेपर फर्स्ट, तो each MCQ shall be one marks, हर एक क्वेश्चन को आपका जो है एक नंबर मिलेगा। अगर आप गलत जो करेंगे तो आपको नेगेटिव मार्किंग के तौर पर वन बाई थ्री की जो है नेगेटिव मार्किंग इसमें आपको देखने को मिलेगी। टोटल नंबर आपका 200 नंबर का रहेगा, जिसमें कि कैंडिडेट स्कोर 50%, ठीक है, तो 50% जनरल कैटेगरी के लिए रहने वाला है। आपको क्वालिफाई करने के लिए जब आप फर्स्ट स्टेज, स्टेज में 50% लाएंगे तभी जो है आप लोग सेकंड स्टेज में जो आपका रहेगा वो क्वालिफाई कर पाएंगे, ठीक है। तो सेकंड स्टेज आपकी क्या रहने वाली, वो आपका जो है रिटन एग्ज़ाम रहेगा। अब बहुत से लोग पूछ रहे थे कि सेम डे जो है आपका एग्ज़ाम रहेगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि जब तक आपकी थ्योरी में आपका 50% जो आपकी मेरिट है नहीं आएगी तब तक आप सेकंड पेपर में कैसे देंगे, क्योंकि एक ही दिन में तो कॉपी चेक होगी नहीं, ठीक है। एक दो दिन का या मतलब 15-20 दिन से ज़्यादा ही समय लगता है आपका जो सेकंड प्रोसेस रहेगी, जो आपकी स्टेज सेकंड रहेगी उसको कंप्लीट होने में। तो सेकंड स्टेज जब आपकी रहेगी तो आपको अच्छे से टाइमिंग मिलेगा। तो टाइप ऑफ एग्जामिनेशन जो कि डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम रहेगा, जिसमें कि आपको पेन और पेपर से एग्ज़ाम देना होगा, जो कि सिर्फ एक घंटे का रहेगा। हिंदी व इंग्लिश में आप दे सकते हैं, जिसमें कि आपको क्या लिखना होगा, ईस ऐसे लिखना होगा, लेटर लिखना होगा, ठीक है। तो या तो आप निबंध लिखिए या फिर पत्र लिखिए।
हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं। और 20 नंबर का रहेगा, 10 नंबर का ये रहेगा, टोटल आपका 30 नंबर का ये बन जाएगा। तो इसमें जो है आपको क्वालिफाई करने के लिए 40% लाना अनिवार्य रहेगा, ठीक है, 40% लाना कंपलसरी रहेगा। और देखिए मिनिमम स्कोर आपको 12 जो है नंबर आपके होने चाहिए, तभी आप जो है थर्ड स्टेज के लिए क्वालिफाई होंगे। तो ये आपका रहेगा जो आपकी डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम रहने वाला है। अब बात करते हैं पेपर थर्ड किस तरीके से रहने वाला है। तो ये आपका जो है टाइपिंग टेस्ट रहेगा, ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, इसमें किसी भी प्रकार का जो है आपको मेरिट नहीं लानी है, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी रहेगा। इसके नंबर भी कहीं नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। Mode of examination, candidates evaluate the typing, ठीक है, तो टाइपिंग आपको करनी है। लैंग्वेज जो है आपको चूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे तो क्वार्टी कीबोर्ड जो है आपको देखने को मिलेगा। अगर आप हिंदी में करेंगे तो आपका जो सॉफ्टवेयर रहेगा वो मंगल रहेगा, ठीक है, मंगल जो आपका फॉन्ट रहता है वो आपका मंगल रहेगा। इंग्लिश में क्वार्टी कीपैड जो है आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए क्वालिफाइंग स्पीड ऑफ टाइपिंग, जो आपकी क्वालिफाइंग स्पीड रहेगी इंग्लिश की अगर हम बात करें तो 35 वर्ड पर मिनट जो है आपकी स्पीड होनी चाहिए। और typing test for 5 minute test, ठीक है, तो 5 मिनट इसमें रहने वाला है। इसके बाद जो आपका हिंदी में जो आपको 30 वर्ड पर मिनट की जो है हिंदी की टाइपिंग रहेगी, चॉइस रहने वाली। फिर मैं आपको बता रहा हूँ हिंदी व इंग्लिश में। अब बात कर लेते हैं कैलकुलेशन ऑफ स्पीड। तो आपकी स्पीड किस तरीके से चेक होगी वो देख सकते हैं पूरे पैरामीटर्स। तो इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप जितने भी एरर करेंगे तो आपके जो है मार्क्स कटेंगे, ठीक है। तो एरर आपको नहीं करने, कम से कम एरर में जो आपको अपना पूरा सेंटेंस या टाइपिंग करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पेनल्टी भी दे, देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ें होंगी सारी टाइपिंग की। तो अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो रहेगा टाइपिंग टेस्ट आपकी किस तरीके से काउंट होगी। सपोज़ आपने 48 वर्ड्स लिखे जिसमें कि आपने 14 वर्ड्स गलत लिख दिए तो आपकी जो स्पीड निकल जाएगी वो 34 की निकल जाएगी, ठीक है। तो ये तो काफ़ी इजी रहता है, अच्छे से आप क्वालिफाई कर लेंगे क्योंकि इसमें सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का ये रहेगा, ठीक है। इसके बाद एक्यूरेसी इस तरीके से निकालेंगे तो ये आप फॉर्मूला लगा के अपना देख पाएंगे। अब देखिए किस तरीके से ये रहने वाला है। All those candidate who qualify in stage second paper first जो आपका रहेगा written skill examination and paper third typing skill test. तो रैंक इसमें जो है आपको मिलेगी जो आपका पेपर फर्स्ट रहेगा उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसमें जो है आपका इक्वल मार्क्स अगर आप लाते हैं तो आपको जो है आपके डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग जो है इसमें रहेगा, ठीक है। तो ये तो बात की बात रही। अब जो आपका एग्जामिनेशन का मेन जो आपका रहेगा सीबीटी मोड में, जो कि Delhi में कंडक्ट कराया जाएगा और NCR में सिर्फ दो ही जगह रहेगा। आप अपने admit card यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे।
और सेकंड चीज़ है कि इसमें जो आपके admit card हैं, जो अभी ट्वेंटी थ्री में जो आपकी वैकेंसी निकलेगी उसमें आपका admit card टेंथ के या फिफ्टीन फेब के बाद जो है आपको देखने को मिलेंगे। कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे हमारे चैनल में, और आप हमसे टेलीग्राम में भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी हम आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराएंगे। अभी आप लोग इस सिलेबस को अच्छे से देख लीजिए किस तरीके से ये रहने वाला है। अपनी प्रिपरेशन भी उसी हिसाब से करिए, इंग्लिश में आप अपनी कमांड अच्छी बनाइए, ठीक है। तो जितनी भी प्रोसेस है मैंने आपको बताई, आप समझ गए होंगे। कोई भी अपडेट चाहिए चैनल को Subscribe कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।